आप सभी को नमस्कार। मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, माखनलाल चतुर्वेदी की रचना कैदी और कोकिला part-2 आप लोग आज पढ़ेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं भली भांति तो प्रारंभ किया जा रहा है। क्या देख न सकती जंजीरों का गहना, हथकड़ियाँ क्यों यह ब्रिटिश राज का गहना। कोल्हू का चरक चू जीवन की तान, गिट्टी पर आंगुलियों ने लिखे गान। कहने का मतलब क्या है, प्रथम चार पंक्ति आप लोग देखेंगे। क्या तुमने हे कोयल, क्या तुमने हे कोयल क्या तुम्हें, ऐसे व्याख्या बोलेंगे। हे कोयल क्या तुम्हें जंजीरों का गहना दिखाई नहीं देता। तो आप लोग अब भली बात बात को समझेंगे। प्रारंभ देखिए यहाँ पे क्या है, तो व्याख्या बोलेंगे क्या तुम्हें, तो किसे बोलेंगे, कोयल को। तो कैसे बोलेंगे, हे कोयल क्या तुम्हें, ठीक, कैसे बोलेंगे, हे कोयल क्या तुम्हें जंजीरों का गहना दिखाई नहीं देता, देख न सकती मतलब दिखाई नहीं देता। तो आप लोग बात को समझने समझेंगे, आपको पहली पंक्ति आना ही चाहिए। यहाँ पे क्या बोलेंगे, हे कोयल, ठीक है, हे कोयल क्या तुम्हें, तुम्हें जोड़े हैं, हे कोयल क्या तुम्हें जंजीरों का गहना दिखाई नहीं देता। हथकड़ियाँ क्यों यह ब्रिटिश राज का गहना। यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह तो अंग्रेजों के शासन का गहना है, यह तो अंग्रेजों के शासन का गहना है। मतलब जो कवि है वो अपनी पीड़ा व्यक्त कर रहा है उस कोयल से, क्या हथकड़ियाँ क्यों, इसका नाम हथकड़ियाँ क्यों दे रहे हो, इसका मतलब यह हथकड़ियाँ नहीं है, ठीक है। हथकड़ियाँ क्यों, इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है, मतलब यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह तो, यहाँ लगा देंगे तो, यह तो अंग्रेजों के शासन का, ब्रिटिश राज, यह तो अंग्रेजों के शासन का गहना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अब अब पंक्ति तीसरे में चलेंगे।
कोल्हू का चरकचू जीवन की तान। कहने का मतलब क्या है? अब तो कोल्हू का, अब तो कोल्हू का चरकचू आवाज़ ही हमारे जीवन की तान बन गई है। देखिए कोल्हू क्या होता है, सभी लोग जानते होंगे। पहले के समय में जो ऊख यानी ईख पिराता था वह कोल्हू से होता था। और पहले कोल्हू चलता था, जैसे आज समय में, मतलब आज के समय में तो नहीं कर सकते, अभी कुछ वर्षों पहले किसान लोग ईख बोते थे तो बैलों से उसे पेरते थे। मशीन मशीन था और मशीन में एक कतरी बाँध करके बैलों से पेरते थे ऊख। तो उससे पहले वह कोल्हू से पेरा करते थे। कोल्हू बहुत सब बहुत बड़ा पत्थर रहता है, कोल्हू बहुत बड़ा पत्थर रहता है, बीच में नक्काशीदार कटा रहता है, तो वह कोल्हू होता है। तो आप लोग देख पा रहे हैं, जैसा किसी के गांव में भी होगा कोल्हू, बड़ा सा पत्थर होगा। तो देखेंगे अब तो यहाँ आप जोड़ेंगे अब तो, अब तो कोल्हू का चरकचू, चरकचू यानी जो उसका आवाज़ रहता है कैसे, चरकचू, चरकचू, चरकचू क्या है, आवाज़ है। तो चरकचू आवाज़ ही जीवन, तो हमारे जीवन की तान बन गई है। जीवन की तान मतलब हमारे जीवन की तान बन गई है, सुर ताल। ठीक है, बात को समझेंगे। कोल्हू का चरकचू जीवन की तान, अब तो यहाँ पर क्या जोड़ेंगे भाई, अब तो, अब तो कोल्हू का चरकचू आवाज ही हमारे जीवन की तान बन गई है। यहाँ पर क्या लगा देंगे, हमारे, हमारे जीवन की तान बन गई है। अब अगले पंक्ति में चलते हैं। गिट्टी पर अंगुलियों ने लिखे गान। जेल की गिट्टी पर, जेल के गिट्टी पर अंगुलियों ने गीत लिख दिया है। देखेंगे अर्थ, गिट्टी पर तो कभी कहाँ है, जेल में, तो जेल में जेल की गिट्टी पर, जेल में, जेल की गिट्टी पर, यहाँ जेल की बोलेंगे, ठीक है ना, यहाँ क्या बोलेंगे, जेल की, जेल की गिट्टी पर अंगुलियों ने गान लिखे, मतलब गीत लिख दिए हैं। मतलब जेल की हर एक गिट्टी पुकार के कह रही है कि इसने, कि इस, कि इस गिट्टी को कवि ने तोड़ा है। कहने मतलब यह जेल की गिट्टी पुकार के कह रही है कि यह गिट्टी कवि ने तोड़ा है। तो वहीं व्याख्या कवि कह रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, गिट्टी पर अंगुलियों ने लिखे गान। तो कैसे बोलेंगे व्याख्या में? जेल की गिट्टी पर, जेल की जेल की गिट्टी पर अंगुलियों ने गीत लिख दिया है। जेल की गिट्टी पर अंगुलियों ने गीत लिख दिया है। अब आगे देखेंगे। हूँ मोट खिंचता लगा पेट पर जुआ, खाली करता हूँ ब्रिटिश अकड़ का कुआँ। दिन में करुणा क्यों जगे रुलाने वाली, इसलिए रात में गजब डारही आली। कहने का तात्पर्य क्या है? हूँ मोट खिंचता लगा पेट पर जुआ। अब इसका व्याख्या देखिए कैसे होगा, थोड़ा सा लंबा रहेगा। इस इस पंक्ति का व्याख्या थोड़ा सा लंबा रहेगा। जेल के अंदर जो कुआं है, जेल के अंदर जो कुआं है, उस कुएं से पानी निकालने के लिए मैं पेट पर जुआ लगाकर उसके रस्सी को खींचता हूँ। ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले हम जोड़ेंगे क्या, जेल के अंदर जो कुआं है, सभी लोग जानते हैं कि जेल के अंदर पानी का साधन रहता है। तो जेल के अंदर जो पानी होता है वो मतलब कैदी को ही निकालना पड़ेगा। तो वहीं अपना कवि कोयल से अपनी पीड़ा व्यक्त कर रहे हैं कि जेल के अंदर जो कुआं है उस कुएं से पानी निकालने के लिए, इतना आप लोग समझ पाए बात को, जेल के अंदर जो कुआं है उस कुएं से पानी निकालने के लिए मैं, देखिए यहाँ पे, मैं पेट पर, मैं पेट पर जुआ लगाकर, जुआ जानते हैं, जैसे पहले बैल जोतते थे, जुआ उनके गर्दन में रहता था, उसी प्रकार, ठीक है। तो व्याख्या में कैसे बोलेंगे, पेट पर जुआ बांध कर मोट खींचता हूँ, मतलब रस्सी को खींचता हूँ। तो व्याख्या में कैसे बोलेंगे, उसके रस्सी को खींचता हूँ। किसके, बल्टी का जो पानी रहता है ना, उसके रस्सी को, ठीक है। किससे, जुआ। जुआ कहाँ रहता है, पेट में लगा के। तो आप लोग व्याख्या के अनुसार फिर बात को समझ लेंगे। देखिए मोट क्या होता है, रस्सी। हूँ मोट खींचता मतलब रस्सी को खींचता हूँ। तो किसके रस्सी को, उसके रस्सी को, यानी बल्टी का जो पानी रहता है, जो रस्सी रहता है, उस रस्सी को खींचता हूँ। तो मोट खींचता हूँ मतलब रस्सी को खींचता हूँ। तो व्याख्या में कैसे बोलेंगे, उसके रस्सी को खींचता हूँ। किसके, बल्टी की रस्सी को, ठीक है। तो व्याख्या में कैसे बोलेंगे, व्याख्या में देखिएगा, हूँ मोट खिंचता लगा पेट पर जुआ। जेल के अंदर जो कुआं है उस कुएं से पानी निकालने के लिए मैं, इतना जोड़े हैं, ठीक है, मैं पेट पर जुआ लगाकर उसके रस्सी को, उसके रस्सी को खींचता हूँ। अब आगे देखेंगे, खाली करता हूँ ब्रिटिश अकड़ का कुआं, अब तो केवल अंग्रेजों के, अब तो केवल अंग्रेजों के घमंड का कुआं खाली करता हूँ। तो जोड़ेंगे क्या, अब तो केवल ब्रिटिश अकड़, ब्रिटिश अकड़ का कुआं यानी अंग्रेजों के घमंड का कुआं, ब्रिटिश यानी अंग्रेज, अकड़ यानी घमंड, कुआं मतलब जानते हैं सभी लोग कुआं जिसमें पानी होता है। तो व्याख्या इसका कितना हो गया, इसका व्याख्या क्या हो गया, अंग्रेज के घमंड का, यहाँ के लगा देंगे, ठीक है, अंग्रेज के घमंड का कुआं, अंग्रेज के घमंड का कुआं खाली करता हूँ। कब, अब तो केवल, अब तो केवल, देख लेंगे आप लोग बात को समझ लेंगे अच्छे से, अब तो केवल अंग्रेज के घमंड का कुआं खाली करता हूँ, ठीक है। आगे देखेंगे, दिन में करुणा क्यों जगे रुलाने वाली। देखेंगे बात को समझेंगे अच्छे से। देखिए यहाँ से व्याख्या समझेंगे बात को। तुम दिन में, तुम दिन में रुलाने, रुलाने वाली बात, तुम लगा देंगे यहाँ पे, तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। देखिए करुणा क्यों जगे, करुणा क्यों जगे मतलब करुणा न जगे मतलब तुम्हारे अंदर भी दुख न आए, कहने मतलब भाव यह है। आप लोग बात को समझ लेंगे। दिन में तो दिन में व्याख्या बोलेंगे, तुम दिन में रुलाने वाली, रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो। देखिए रुलाने वाली ये आपके पास है, यहाँ देख रहे हैं, आगे जोड़ना क्या है, बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि, बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि, किसको करें, उस कोयल को। तो आपका व्याख्या इसका क्या हो जाएगा, रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर, ताकि तुम्हारे अंदर, इतना जोड़े हैं, बात नहीं बोलती हो क्योंकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। ठीक है, बात को समझ लेंगे फिर से एक बार। दिन में करुणा क्यों जगे रुलाने वाली, तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो, तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। कब नहीं बोलती? दिन में। तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। आगे देखेंगे। और इसीलिए रात में, और इसीलिए रात में गजब का नम ढा रही हो। देखेंगे अर्थ, इसलिए इसीलिए इसलिए इसीलिए रात में, व्याख्या में क्या बोलेंगे? और इसीलिए रात में, मतलब दिन में करती नहीं हो तो रात को आई हो, रात को ही गई थी कोयल ना, वही चीज़। और और इसीलिए रात में गजब का नम, गजब का नम ढा रही हो। आली का मतलब होता है नम, नम। और देखिए आली का मतलब कई होता है, नम होता है, गीला होता है, ठीक है ना। तो अनेक प्रकार के अर्थ होते हैं। और वैसे भी रात का समय भी नम होता है, तो आप लोग बात को समझ लेंगे। देखिए गजब, तो गजब का आली मतलब नम, नम रात भी होता है और नम गीला भी होता है और नम ठंडा भी होता है। तो आली का अर्थ होता है, यहाँ प्रयोग करेंगे नम, ठीक है। माना तो है इसके अर्थ तो अनेक होते हैं, लेकिन यहाँ पे नम का प्रयोग करेंगे, न म, न म, ठीक है। डा रही हो मतलब ढा रही हो, ढा रही वही बोलेंगे, ठीक है। और इसीलिए रात में, और इसीलिए रात में गजब का नम ढा रही हो। आप सभी लोग इस व्याख्या को भली भांति समझ लेते हैं। चलिए फिर से समझ लेंगे सभी लोग। व्याख्या आना चाहिए, पढ़ने से सब कुछ नहीं हो जाएगा, आपको आना चाहिए। इस इसलिए आप लोग विशेषकर ध्यान देंगे व्याख्या पे, तब सब कुछ संभव है। तो प्रारंभ किया जा रहा है, फिर से रिवाइज दोहराया जा रहा है। हे कोयल क्या तुम्हें जंजीरों का, हे कोयल, देखिए यहाँ से प्रारंभ कर रहे हैं। हे कोयल क्या तुम्हें यह, यह लगा देंगे व्याख्या और अच्छा रहेगा, ठीक है। हे कोयल क्या तुम्हें यह जंजीरों का गहना दिखाई नहीं दे रहा है? यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह तो अंग्रेज के, यह तो अंग्रेजों के शासन का, ठीक है। यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह तो अंग्रेजों के शासन का गहना है। यह हथकड़ियाँ नहीं है, यह तो अंग्रेजों के शासन का गहना है। अब तो अब तो कोल्हू का चरक चू आवाज़ ही, अब तो कोल्हू का चरक चू आवाज़ ही हमारे जीवन की तान बन गई है। जेल की गिट, जेल की जेल की गिट्टी पर अंगुलियों ने गीत लिख दिया है। जेल के अंदर जो कुआँ है, उस कुएँ से पानी खींचने के, निकालने के लिए, जेल के अंदर जो कुआँ है, उस कुएँ से पानी निकालने के लिए मैं अपने पेट पर जुआ लगाकर उसके रस्सी को खींचता हूँ। अब तो केवल, अब तो केवल अंग्रेज़ों के घमंड का कुआँ खाली करता हूँ। अब तो केवल अंग्रेज़ों के घमंड का कुआँ खाली करता हूँ। तुम दिन में रुलाने वाली करुणा इसीलिए नहीं जगाती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। तुम दिन में, तुम दिन में रुलाने वाली, देखिए यहाँ से बात को समझ लेंगे फिर से। तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो, ऐसे रहेगा व्याख्या जैसा आप लोग पढ़े हैं। तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा करुणा न जगे। ठीक है, तुम दिन में रुलाने वाली बात इसलिए नहीं बोलती हो ताकि तुम्हारे अंदर करुणा न जगे। और इसीलिए रात में, और इसीलिए रात में, देखिए यहाँ पे, और इसीलिए रात में गजब का नम ढा रही हो। विद्यार्थीगण, आप लोगों ने इतने व्याख्या को देखा, समझा। चलते हैं अगले पेज पर। इस शांत समय में अंधकार को भेद रो रही क्यों हो, कोकिल बोलो तो। कहने का मतलब क्या है कि हे कोयल तुम यह बताओ कि, इतना जोड़ेंगे, हे कोयल तुम यह बताओ कि इस शांत समय में अंधकार को चीर कर क्यों रो रही हो। देखेंगे अर्थ, इस शांत समय में, वही बोलेंगे इस शांत समय में, अंधकार को भेद, अंधकार को चीर कर रो रही क्यों, तो मतलब क्यों रो रही हो। ठीक है, मतलब देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, रो रही क्यों, मतलब क्यों रो रही हो, कब, इस शांत समय में अंधकार को चीर कर क्यों रो रही हो। अब व्याख्या में कैसे बोलेंगे, हे कोयल तुम यह बताओ कि, ठीक है, सभी लोग यहाँ बात को ध्यान देंगे यहाँ पे। हे कोयल तुम यह बताओ कि इस शांत समय में अंधकार को चीर कर क्यों रो रही हो। हे कोयल तुम बताओ तो सही, हे कोयल तुम बताओ तो सही। चुपचाप मधुर विद्रोह बीज इस भांति बो रही क्यों हो, कोकिल बोलो तो।
व्याख्या देखेंगे। चुपचाप मधुर रूपी विद्रोह, चुपचाप मधुर रूपी विद्रोह बीज, चुपचाप मधुर रूपी विद्रोही बीज, ऐसे बोलेंगे। चुपचाप मधुर रूपी विद्रोही बीज इस प्रकार क्यों बो रही हो। बात को समझ लेंगे अच्छे से। चुपचाप वही रहेगा, मधुर वही रहेगा, लगा देंगे रूपी, मधुर रूपी। विद्रोह बीज, विद्रोही बीज बोलेंगे। क्या बोलेंगे? विद्रोही बीज। ठीक है। इस बात ही इस प्रकार बो रही क्यों, मतलब क्यों बो रही हो। व्याख्या हम कैसे देखेंगे, देख लेते हैं फिर से। चुपचाप मधुर रूपी विद्रोही बीज, ठीक है, चुपचाप मधुर रूपी विद्रोही बीज इस प्रकार क्यों बो रही हो, हे कोयल तुम बताओ तो सही। अब व्याख्या देख लेंगे इस छह पंक्ति का। हे कोयल तुम यह बताओ कि इस शांत समय में अंधकार को चीरकर क्यों रो रही हो। हे कोयल तुम बताओ तो सही, चुपचाप मधुर रूपी विद्रोही बीज इस प्रकार क्यों बो रही हो, हे कोयल तुम बताओ तो सही। विद्यार्थीगण, आप लोगों ने इस व्याख्या को बेहतरीन तरीके से पढ़ा, समझा और यह व्याख्या बहुत ज़बरदस्त रहा, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं। अभी व्याख्या यह आज part-2 चला है, जल्द ही आपको part-3 मिलने वाला है और मिलेगा। तब तक के लिए आप लोग क्या करेंगे, इस जो व्याख्या है इसके शब्द को, इसके जो शब्द हैं उसके अर्थ को लिखना है। कहने मतलब आपको व्याख्या लिखना है। आप सभी लोग इस part-2 का व्याख्या लिखे और अपने गुरुजन को दिखाएं। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक बेस्ट ऑफ लक।